आज हम आपको यह डॉल बनाना सिखाएंगे और यह पोस्टर तो आप लोग देख रहे हैं जो पोस्टर इसमें मैंने थ्रेट प्रिंटिंग की हुई है यह देखिए इस तरह से मैंने धागा लिया धागे से मैंने यह रोल बनाकर इस रोल से मैंने अलग-अलग डिफरेंट के कलरों से प्रिंट कर रखा है तो यह थ्रेट प्रिंटिंग से मैंने एक पोस्टर बना रखा है जैसा कि आप गल चाहिडे आ रहा है तो गल चाहिडे के अकॉर्डिंग मैंने पोस्टर बनाया है और उसी के अकॉर्डिंग मैंने यह डॉल बनाना सिखाऊंगी और यह कि Safe Girl Child, हम देखते हैं कि आज के टाइम में जड़तर लोग लड़कियों को इतना important नहीं देते हैं, ना उनको safe रखते हैं, ना उनको educate करते हैं, और काफी ऐसे गाउं हैं, ऐसे शहर हैं, जहां पर तो इनका backward सोच ऐसी है, कि वो लोग लड़कियों को पैदा ही नहीं होने देत और जिसमें मैंने इन दोनों चीज़ों को सिखाने की कोशिच भी की है, तो जैसे कि एक डॉल बोल रही है कि save me, और ये डॉल बोल रही है कि educate me, तो आब हम स्टार्ट करते हैं, save the girl child पर, ठीक है, अब हम सबसे पहले ये डॉल बनाना सिखेंगे, ये मैंने एक सरकल काटा पुराने कपड़े से, कोई भी आप पुरानी टीशिट ले सकते हैं, पुराना कोई भी कपड़ा ले सकते हैं, उससे मैंने एक बड़ा सरकल काटा हुआ है, और जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये मैंने इसमें कॉटन डाली हुई और एक मैने एक छोटा सरकल काटा हुआ यह मेरे पास एक चोटा सर्कल कटा हुआ है तो यह तो हमारी डॉल की इस तरह से मुझ बन जाएगा और यह बेस बनाने के लिए मैंने बड़ा लिया इसी तरह से मैं इसको सुई धागे से सिलूंगी जैसे कि मेरे पास यह सुई धागा है यह रहा और इससे मैंने इसको यू इस तरह से पूरा यह सिला हुआ है यह इस तरह से मैंने यह पूरा सिला हुआ है और सिलने के बाद इसमें यह ऐसा बन गया है यह देखिए यह ऐसा बन गया है इसमें यह पूरा सिलने के बाद इसमें मुझे यह रेत है मेरे पास या बालू है यह रेत या बालू मैं इसमे तो यह खीचने के पाथ यह ऐसे पोटली बन जाएगी यह पोटली बनी हुई है मेरे पास एक बड़ी सी मैंने इस तरह की रेत भर के इसमें एक पोटली तयार कर ली है और यह हमारी बड़ी पोटली हो गई जो की हमारी डॉल का बेस बनेगा यह डॉल है हमारी यह डॉल का जो बेस बना हुआ है इस बेस के लिए मैंने यह तयार कर लिया अब मेरे पास यह चोटी चोटा सरकल कटा हुआ है चोटे सरकल को मैंने चारों तरफ से सिल लिया है और यह धागा यह रख लिया इसमें मुझे यह कॉटन कॉटन है मेरे पास यह इसको मुझे क्या करना है इसको मुझे इस तरह से यहां पर सिलना है सुई धागे से मैं इसको सिल दोंगी इसको मैंने यहां पर आंका लगा दिया है यह मैं यहां पर ऐसे टांका लगा दूँगी यह ऐसे यह देखिए यह ने टांका लगा दिया है इसको सिल दिया है मैंने अब मुझे इसके डॉल के बाल बनाने हैं जैसे कि डॉल के बाल बने हुए है डॉल के लिए मुझे बूलन की जरुत पड़ेगी हम कोई भी कलर का बूलन ले सकते हैं मेरे पास ये ग्रीन कलर का बूलन है तो मैं ये ग्रीन कलर का बूलन ले रही हूं ग्रीन कलर के बूलन के लिए मैंने ये कॉपी के पेज लिये हैं कुछ क्योंकि मुझे कुछ शॉडाई इतनी चाहिए तो मैंने जितने लंbette लthose को आप अतने साथ से इस तरह से यूँ लपेट कर बहुत सारह लपेट कर यहीं एसे करके आप निकाल ससथे इस तरह से लपेट की निकाल, करूंगी मैं एस आप इसे रखूँ गीला, एसे यहां पे बीदगने के पीछे, वाह पेचे तक पीछे तक इसके बाल दिखें, से आपने हैं, वाह पीछेरें वाह अधिया है, बाता बाल दिखें यहां से दीधनाया है, मुझे जितनी लंबी चोटी रखनी है डॉल की मैं उतनी ही लंबे इसके बाल रखूँगी और यहां से मैं यह मांग बनाऊंगी डॉल की जैसे की डॉल की हम दो चोटी कर रहेते हैं लड़कियों की उस टाइप से यह देखिए अधागा आप कोई भी कलर का ले सकते हैं अगर बुलन के कलर का लेते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा यह मैंने इस तरह से कि अब कहीं पर भी इसका यालो कलर ना दिखे इसलिए अब मैंने यह द्धागे को यहाँ नीचे ले जाओंगी इसके बेस पर पीछे यहाँ पर यहाँ पर यहां से मैं इसकी चोटी बनाऊंगी इसकी दो जो डॉल है डॉल की चोटी बनाना है मुझे यहां से मैंने इसकी चोटी बनाई यह देखिए अब इसको में यहां पर भी एक स्वी से टांका मार दूंगी जिससे यह थोड़ा मजबूत हो जाए यह देखिए यह हो गया है अब इसको पीछे से लिया मैंने ऐसे और अब मुझे इसकी डॉल की दूसरी चोटी बनाने के लिए दूसरी चोटी बनाने के लिए मैं धागे को इस तरह से लपेट दूंगी कि मैंने लपेट दिया है यह ऐसे लपेट के मैंने यहां पर एक टांका मार देना है जिसे थोड़ा सा मजबूती आजा इसमें अब यह देखिए अब यह डॉल के बाल बन चुके हैं और यह चोटी बन चुकी है डॉल की कि यह देखिए यह बैक पर भी हमें ध्यान रखना है कि बैक पर यह जो उन है यह बराबर से पीछे तक आए यह पीछे तक आना चाहिए हमें इस चीज का ध्यान रखना होगा पिए यह तके यह है दो कि बा FIRST मास्ट को बाल भीए यहां बजगा पकलीः गयान चीज कि कार्षभ कज़ ध्यान रखने के लेक्ई कार्ड़ेक है यह ध्या मैं ≪ कट कर देती हूं अब इसके बालों को मैं इस तरह से कट कर दूँगी देखिए यहां पर भी अब इसे बराबर से कर दूँगी क्योंकि रखने में अगर वो ऊचा नीचा हो रहा है तो हम चोड़ी को बराबर कर सकते हैं अब मैं इसकी आइस बनाऊंगी जैसे कि यह आइस बनी हुए मेरे पास गुगली आइस है इस तरह से यह मेरे पास यह गुगली आइस है छोटी सी अगर आपके पास बड़ी गुगली आइस हों तो आप बड़ी भी लगा सकते हैं और अगर गुगली आइस ना हो तो आप मोती भी लगा सकते हैं इसमें देखे यह मैंने गुगली आइस से यह पेभी कॉल तो गुगली आइस लगा दिया है यह ऐसे ठीक है अब मैं कोई भी डार कलर का सकेच पैंड ले लूँगी उस डार कलर से मैं इसके मू बना दूँगी यह बन गया है अब इसके बाद यहां पर बस मुझे डिजाइन बन लगा देना है कोई भी डिजाइन लगा सकती हूं मेरे पास यह कटिंग की ग्लीटर शीट पढ़े हुए थे तो मैं ग्लीटर शीट लगा रही हूं अगर आपके पास कोई मोती सितारा या स्टोन पढ़ा हूँ आप वो लगा सकते हैं और यह हमारी डॉल बनके रेडी हो गई है इस तरह से डॉल हमारी रेडी हो गई है जो कि मैंने एक थीम बना दिया है उनको कि सेब मी प्लीज एडुकेट मी प्लीज आप देख सकते हैं आपके मैंने थी डॉल्स रेडी कर रखी है यहां पर देख लीजिया आप